नमस्कार, सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कुछ धार्मिक मान्यताओं के बारे में। ग्रहों का, नक्षत्रों का हमारे जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है और ग्रहों को प्रसन्न करने के लिए, उनके प्रकोप से बचने के लिए कुछ धार्मिक मान्यताएं भी हैं, कुछ विधान बनाए गए हैं, कुछ नियम बनाए गए हैं। हालांकि इनका वैज्ञानिक आधार नहीं है, लेकिन वास्तव में जीवन में इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है और हम मानने को बाध्य हो जाते हैं। मानते ही तब हैं जब हम कोई नुकसान उठा लेते हैं। तो आपको इस तरह का कोई नुकसान ना उठाना पड़े, इसलिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। शनिदेव के प्रकोप से बचने के लिए शनिवार को ये चीज़ें नहीं खरीदनी है। कौन-कौन सी चीज़ें आपको नहीं खरीदनी है जिससे कि आप पर शनिदेव की कृपा बनी रहे, वो आपसे नाराज़ ना हो, तो इसी के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो अपने साथियों को भी बताइएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में सप्ताह के सभी दिनों का अपना अलग और विशेष महत्व है। सप्ताह में आने वाले सातों दिन अलग-अलग देवी देवताओं की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। इसी तरह शनिवार को भगवान शनिदेव का दिन माना जाता है। शनिवार को भगवान शनिदेव का दिन माना जाता है और उन्हें खुश करने के लिए पूरे विधि विधान से आराधना की जाती है। हिंदू धर्म में शनिदेव के लिए कुछ बहुत ज़रूरी बातें बताई गई हैं जिनका मानव जीवन पर भी काफ़ी प्रभावशाली असर देखने को मिलता है। शनिदेव अपने भक्तों और अच्छे कर्म करने वालों की हमेशा हिफाजत करते हैं, उन्हें दुख दर्द से बचा करके रखते हैं, जबकि बुरे कर्म करने वाले और उन्हें ठेस पहुंचाने वालों को दंडित भी करते हैं, क्योंकि शनिदेव को न्याय का देवता माना जाता है, शनिदेव को न्यायाधीश माना जाता है। जिन लोगों को भगवान शनि का आशीर्वाद प्राप्त होता है वो हमेशा सुखी रहते हैं। इतना ही नहीं, शनिदेव के आशीर्वाद में इतनी शक्ति होती है कि वो अपने भक्त को गरीब से धनवान बना देते हैं। लेकिन शनिदेव को ठेस पहुंचाने वालों पर टूटता है मुसीबतों का पहाड़। भगवान शनिदेव का आशीर्वाद प्राप्त लोग खूब तरक्की करते हैं, जीवन में सुखी रहते हैं, लेकिन शनिदेव को खुश करना कोई मामूली बात नहीं है। तो आज हम आपको यहाँ कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर आप भी भगवान शनिदेव को खुश कर सकते हैं।
दरअसल शनिवार को कोई कई नई चीज़ें खरीदने की मनाही है और हिंदू धर्म को मानने वाले ज़्यादातर लोग इन नियमों का पालन करते हैं, जबकि ऐसे लोगों की भी संख्या काफ़ी ज़्यादा है जो इन नियमों को नहीं मानते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में आने वाले संकट बता करके तो नहीं आते हैं, लेकिन कहीं न कहीं उनके कष्टों में शनिवार के दिन की जाने वाले खरीदारी का रोल ज़रूर होता है। लिहाजा हिंदू धर्म को मानने वाले सभी लोगों को जीवन में सुखी रहने के लिए भगवान शनिदेव को खुश रखना चाहिए और शनिवार के दिन खरीदारी के नियमों का पालन करना चाहिए। तो आइए जान लेते हैं कि ऐसी क्या-क्या वस्तुएं हैं जिन्हें कि शनिवार के दिन खरीदारी नहीं करनी चाहिए। शनिवार को नहीं खरीदनी चाहिए ये चीज़ें। शनिवार के दिन लोहा या लोहे से बने किसी भी चीज़ को नहीं खरीदना चाहिए। शनिवार को नमक नहीं खरीदना चाहिए, सरसों का तेल नहीं खरीदना चाहिए, काले रंग की कोई भी चीज़ नहीं खरीदना चाहिए, काला तिल नहीं खरीदना चाहिए और झाड़ू भी नहीं खरीदना चाहिए। बताते चले कि इस दिन कैंची खरीदना तो दूर, कैंची का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। शनिवार के दिन इन चीज़ों को खरीदने से व्यक्ति के जीवन पर कई तरह की विपत्तियां आ सकती हैं। कहा जाता है कि शनिवार के दिन यदि खरीदारी के इन नियमों का पालन न किया जाए तो व्यक्ति के घर दुख, दर्द, दरिद्रता, बीमारी, असफलता, झगड़ा, आर्थिक नुकसान, ये सब सामना करना पड़ सकता है। लेकिन इसके अलावा यदि आप शनिवार के दिन इन चीज़ों को ना खरीदें और भगवान शनिदेव के पूरे विधि विधान से पूजा आराधना करें तो निश्चित रूप से शनिदेव आपसे प्रसन्न होंगे, आपके संकटों को दूर करके खुशियां लुटाएंगे। तो इस तरह से आपको शनिवार के दिन चार पांच चीज़ें हैं वो आप ना खरीदिए, उससे आपको जो है कोई ज़्यादा फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। एक दिन बाद आप खरीद लें, रविवार को खरीद लें या फ्राइडे को परचेज़ कर लें। लोहा है, लोहे से बनी कोई वस्तु, नमक है, सरसों का तेल है, काले रंग की कोई भी चीज़, काला तिल है और झाड़ू है और कैंची है, ये चीज़ें आपको शनिवार को नहीं खरीदना चाहिए। तो मैं समझता हूँ आप मेरी बात से सहमत होंगे और अगर आपको मेरी बात अच्छी लग रही हो तो अपने साथियों को भी ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा और इसका अनुपालन कीजिएगा अपने जीवन में। आपके जीवन में सुख, समृद्धि, सफलता, धन, यश, मान सम्मान सब कुछ आपको शनिदेव प्राप्त कराएंगे। Okay, thank you.